नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र का ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक सुंदर सी हथेली हमारे पास है, मेल हथेली है और बहुत कम उम्र के व्यक्ति हैं, बच्चे कह सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे आपकी हथेली का जो ये मरकरी का माउंट है बहुत सुंदर और भव्य अवस्था में है। इसमें जो उंगली है ये इस तरह से यहाँ पे दिखाई देती हुई नजर आ रही है और हल्की सी कर्व ले रही है आपकी सूर्य की उंगली की तरफ। जीवन में धन कमाने की ललक बहुत अच्छी रहेगी और इसका जबरदस्त फायदा भी आपको जीवन काल में मिलेगा। यहाँ पे अगर एक शानदार तरीके से देखें तो ये यहाँ पे टच होती हुई दिखाई दे रही है पहले पोरवे तक। ये और भी श्रेष्ठ है। बुद्ध के जो वास्तविक गुण हैं वो निखर करके जीवन में उतर रहे हैं। ऐसा व्यक्ति आप प्रैक्टिकल रूप में देखें तो व्यापारी वर्ग का व्यक्ति मिलता है, चाहे वो छोटा व्यापार कर रहा हो, मध्यम व्यापार कर रहा हो या श्रेष्ठ व्यापार कर रहा हो, ऐसा व्यक्ति ज़्यादातर व्यापारी व्यक्ति होता है। अगर ये व्यक्ति नौकरी कर रहा हो, चाहे वो सरकारी नौकरी हो चाहे वो प्राइवेट नौकरी हो, अधिकारी के पद पर होता है और निश्चित ही अपने जीवन काल में ऐसा व्यक्ति उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। क्योंकि ऐसे जो जातक होते हैं या जातिकाएं होती हैं अपने बलबूते पर कुछ करने वाले होते हैं और वही गुण इनमें सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है। बहुत सुंदर योग है। अब दूसरी बात अगर यहाँ पे देखें तो बुध का पर्वत आपका सुंदर और स्पष्ट अवस्था में है। वाणी की शक्ति बहुत सुंदर रहेगी, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी रहेगी, जबरदस्त जिसे कहते हैं, और कहीं ना कहीं ज़्यादातर अपने कामों में पूरी सफलता अर्जित करेंगे। हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व रहेगा। योजना बनाकर चलेंगे और इसका फायदा उठाएंगे। जो कार्य प्रारंभ करेंगे अधूरे में नहीं छोड़ेंगे, ज़्यादातर कार्यों को पूरा अवश्य करेंगे और मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता रहेगी। सामने वाले को किस प्रकार से अपने पक्ष में करना है, किस तरह से प्रभावित करना है, ये गुण बहुत सुंदर तरीके से आपके अंदर रहेंगे। और चाहे नौकरी करें आप, चाहे व्यापार करें, हर चीज़ में आप व्यापार को ढूंढ ही लेंगे, सबको अपना बना के चलेंगे, आपके अपने पक्ष में रख करके चलेंगे। ये गुण आपके अंदर है और ये बहुत सुंदर है।
ठीक समय की तलाश रहेगी और समय का पूरा पूरा उपयोग करने में भी दक्षता हासिल रहेगी और इसका फायदा मिलेगा। और तन की सुंदरता, वाणी की सुंदरता मधुर रहेगी, इस बात की ओर ये संकेत कर रहा है। सूर्य की उंगली देखें तो ये भी पूरी तरह से झुकी हुई है और मिडिल फिंगर की तरफ। जीवन काल में एक आम इंसान की तरह आपके अंदर भी कुछ ललक है और ये रहेगी, इच्छाएं बनी रहेंगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी, जीवन में यश पाने की इच्छा रहेगी, मान प्रतिष्ठा पाने की इच्छा प्रबल रहेगी और इसका फायदा भी आपको मिलेगा। यहाँ पे अगर सुंदर तरीके से देखें, जो बृहस्पति की उंगली है उससे थोड़ा सा बड़ी दिखाई दे रही है आपकी सूर्य की उंगली और मिडिल फिंगर से छोटी है। आंशिक रूप में रहेगा लेकिन रिस्क लेने की क्षमता रहेगी, बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी लेकिन रहेगी, जोखिम उठाने की क्षमता रहेगी और हिम्मती स्वभाव रहेगा। थोड़ा सा बड़ा है, बहुत अच्छा है। पौराणिक शास्त्र कहता है हस्तरेखा का कि यदि आपकी सूर्य की उंगली इंच मात्र भी बड़ी हो, सेंटीमीटर के हिसाब से भी बड़ी हो बृहस्पति की उंगली से और मिडिल फिंगर से छोटी हो, तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे, समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक होंगे और सफलता की प्राप्ति करेंगे, सफल जरूर होंगे। आपकी हथेली में एक सुंदर सा राजयोग बन रखा है और इसका पूरा फायदा आपके जीवन में आपको मिलेगा। राजयोग का भोग करेंगे आप, राजा के समान जीवन रहने वाला है आपका। और ये प्रैक्टिकल है, ये हमारी रिसर्च है, किसी भी किताब में आपको ये राजयोग नहीं मिलेगा। लेकिन जो मैंने हथेलियों का विश्लेषण किया है और लोगों का जो फीडबैक आया है, जिस तरह से लोगों ने मैसेज भेजे हैं, फ़ोन करके बोला है, टिप्पणियाँ की हैं, व्हाट्सअप किए हैं, वो परफेक्ट निकला है। इसलिए हम कॉन्फिडेंस लेवल से अभी भी कहते हैं और लोगों का फीडबैक अभी भी आता है कि वास्तव में यही है और यही राजयोग आपकी हथेली में बन रहा है और परफेक्ट राजयोग है। निश्चित तौर पे आप राजयोग का भोग करेंगे। कैसा बन रहा है? हाँ, मेहनत आपके ऊपर बात है, आप किस तरह से मेहनत करते हैं। मेहनत नहीं करेंगे तो सम्राट योग भी बन रहा हो तो भी व्यक्ति खाकपति रहता है, रोडपति रहता है, करोड़पति तो छोड़ो, लेकिन मेहनत सही दिशा की तरफ करता है तो राजयोग का भोग करता है। क्या है राजयोग, देखिएगा।
जब हमने देखा है कि जब ये उंगली लंबी हो, चाहे झुकी है चाहे सीधी खड़ी है, और कहीं ना कहीं इस उंगली के पहले पोरवे को छू रही हो जैसे आपकी है, और ये उंगली लंबी हो इस उंगली से, चाहे थोड़ा हो चाहे ज़्यादा हो, लेकिन हो, और मिडिल फिंगर से छोटी हो, और बृहस्पति का पर्वत इस तरह से पुष्ट और सुंदर हो जैसा आपका है, 99.9% मामले में ऐसे व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाले होते हैं, इनको कार्य मिलता है निश्चित तौर तौर पे। अगर एक परसेंट किसी परिस्थितिवश ऐसे व्यक्ति सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य ना पा सके, कोई भी परिस्थिति हो सकती है, तो फिर ये व्यक्ति व्यापार की तरफ जाते हैं और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करते हैं, व्यापार के कारण पहचाने जाते हैं, अपनी विशिष्ट पहचान बनाते हैं और व्यापार के कारण ही जाने जाते हैं। अगर ये सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य पाते हैं तो बृहस्पति का प्रभाव पड़ता है। किन क्षेत्रों में सफल होंगे? अगर करियर में अगर देखें सरकारी या इससे संबंधित क्षेत्र में, तो बृहस्पति से संबंधित जो क्षेत्र है, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है और प्रशासनिक सेवाएं हैं। इनमें सफल होने की बहुत ज़्यादा प्रबल संभावनाएं दिखाई दे रही हैं, जल्दी और बड़ी कामयाबी दिखाई दे रही है। इन क्षेत्रों में राजयोग बहुत बन, अच्छा बन रहा है, ठीक है ना। 99.9% राजयोग आपका इस इन्हीं क्षेत्रों में बन रहा है। अब दूसरा देखो बृहस्पति पे जीवन की रेखा से कुछ रेखाएं ऊपर की ओर जा रही हैं। अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप की क्वालिटी रहने वाली है और प्रोग्रेस रेखाएं हैं, जीवन में अच्छी खासी प्रोग्रेस को दिखा रही है। यहाँ से देखें तो नीचे की ओर भी कुछ रेखाएं इस प्रकार दिखाई जाती हुई दिख रही हैं। अध्यात्म के प्रति भी अच्छी खासी रुचि रहेगी और अध्यात्म की और भी जो है झुकाव बना रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे वर्ग बन रहे हैं, चतुष्कोण जिसको हम कहते हैं, और किस पे है? बृहस्पति पर्वत पे। अगर नौकरी के क्षेत्र में जाएं तो क्या होगा? कुशल प्रशासक रहेंगे। चाहे आप कितने भी साधारण घराने में जन्म लिया हो, फिर भी अत्यंत उच्च पद तक पहुंचेंगे और पूरे समाज में सम्मान के पात्र बनेंगे। ये आपका बृहस्पति केंद्रवर्ती है। किम करोति ग्रह, अन्य ग्रह क्या कर सकते हैं जब बृहस्पति केंद्र में हो? अपना प्रभाव डालता है, व्यक्ति को श्रेष्ठ अवस्था में पहुंचाता है। अब यहाँ पे देखिएगा बृहस्पति क्या है?
पुष्ट और सुंदर अवस्था में है। जगह उभरी हुई है ना, जातक श्रेष्ठ है। अपने जीवन काल में आप स्वयं उन्नति तो करेंगे ही, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी निश्चित तौर पे आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी बन के रहेंगे, लेकिन स्वाभिमानी होंगे, स्वाभिमान की भावना ज़्यादा रहेगी, विद्वान होंगे अपने क्षेत्र में, न्यायप्रिय व्यक्तित्व होगा। और उसके अलावा देखें तो अपनी बातों का निर्वहन करने वाला व्यक्तित्व भी रहेगा, परोपकारी रहेंगे और धार्मिक भावनाएँ भी आप में बड़ी मात्रा में देखने को मिलेंगी। ईश्वर में अपने आराध्य के प्रति पूर्ण समर्पण। और देखिएगा जब भी आचार्य बृहस्पति जी हमारी हथेली में इस प्रकार से पुष्ट और सुंदर हों तो ऐसा व्यक्ति विद्वान होता है, आत्मज्ञानी होता है। आपको अपार मान सम्मान बृहस्पति जी की वजह से मिलेगा। जीवन में बहुत सारा सम्मान मिलेगा, चाहे सड़क के किनारे में हो, चाहे महल की ऊंचाई पे हो, हर जगह आपको सम्मान की दृष्टि से देखा जाएगा। और बृहस्पति सुंदर और पुष्ट भाग में है आपकी हथेली में। समस्याएँ तो हर व्यक्ति के जीवन में आती हैं, आप भी अछूते नहीं रहेंगे, आपके जीवन में भी समस्याएँ आएँगी, लेकिन अहित नहीं कर पाएँगे, संकट पैदा नहीं कर पाएँगे। कुछ दिन परेशान जरूर करेंगे जब जब आएँगे, लेकिन जैसी आई थी वैसे ही चली जाएँगी, कोई अहित नहीं कर पाएगी। ये आपका केंद्रवर्ती बृहस्पति यहाँ पे जो है बताता हुआ नजर आ रहा है। अब एक चीज देखिएगा, ये उंगली कहीं ना कहीं झुकती हुई दिखाई दे रही है मिडिल फिंगर की तरफ, ठीक है। धार्मिक भावनाएँ बहुत बड़ी मात्रा में रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, दयालु वाला व्यक्तित्व रहेगा और अपने परिवार के जो संस्कार संजो के रखे हुए हैं उन संस्कारों पे चलने वाला व्यक्तित्व आपका कहीं ना कहीं रहेगा। मिडिल फिंगर भी लंबी है, अच्छी खासी मेहनती भी रहेंगे और आप जानते हैं कि मेहनत के बल पे सब कुछ प्राप्त हो सकता है। बहुत अच्छे मेहनती रहेंगे, कहीं भी कोई कायरता नहीं आएगी आपके मेहनत में, ये दिखा रहा है। हाँ, बृहस्पति थोड़ा शनि की तरफ झुकते हुए दिखाई दे रहे हैं और जितना ज़्यादा झुकते हैं शादी होने में उतनी देरी का संकेत देते हैं। यहाँ पे 26 से लेके 28वें वर्ष के बीच में शादी के वास्तविक सुंदर योग बन रहे हैं। उससे पहले भी आप करना चाहें तो हो जाएगी, लेकिन जो एक्चुअल योग है वो 26 से 28 के बीच बन रहे हैं।
सुंदर योग बन रहे हैं। अब ये होता है अगर शादी हो जाए तो जीवन कैसा रहेगा, उसके लिए सुंदर सी चीज देखनी है। ये आपका जो है मिडिल फिंगर है और ये भाग्य स्थान है। यहाँ से एक काल्पनिक रेखा आप खींच लीजिएगा बीचों बीच। उसके बाद देखिएगा आपकी मस्तिष्क रेखा एकदम स्पष्ट है, सुंदर है। इसका मतलब है शादी के बाद जीवन जो है अच्छा रहने वाला है, उत्तम रहने वाला है। और जीवन रेखा भी देखें उसके बाद बहुत सुंदर दिखाई दे रही है। जीवन काफी अच्छा लीड करेंगे, ये भी यहाँ पे दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। तो ये चीज बहुत अच्छी है आपकी हथेली में। दूसरा अगर हम यहाँ पे चीज देखें कि क्या है आपकी हथेली में, यहाँ पे अगर देखते हैं सूर्य को, या पहले रेखाओं को देख लेते हैं। देखिएगा ये आपकी हृदय की लकीर है, आचार्य बृहस्पति को टच कर रही है, ठीक है ना। और कहीं ना कहीं चाहे जीवन में आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और भी काम करें, एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, ये बता रही है। एक रेखा यहाँ से आके इस पे मिल रही है और विष्णु का तिलक बनाती हुई दिखाई दे रही है। भगवान विष्णु जो कहते हैं ना नारायण, वो आपके इष्ट देव है। आपके ऊपर साक्षात परब्रह्म स्वरूप वैकुंठ धाम के स्वामी बद्री विशाल जी की विशेष कृपा है। और अगर आप अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करेंगे, अच्छे राह पर चलेंगे, तो किसी भी काम में आपको सफलता मिल जाएगी। आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। और इसके अलावा आप समाज में बहुत खूब, जिसको कहते हैं लोकप्रियता, उसको हासिल करेंगे, सम्मान पाएंगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से एक में आपकी गणना होगी, ये यहाँ पे कह रहा है। दूसरी बात अगर हम यहाँ पे देखते हैं, आपकी मस्तिष्क की रेखा कर्व लेती हुई और चंद्रमा की ओर जा रही है। क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा रहेगी, आप क्रिएटिव रहेंगे और हवाई यात्रा और लंबी यात्रा का आपको मौका मिलेगा जीवन में, बहुत अच्छा। और बौद्धिक स्तर बहुत सुंदर रहेगा और कहीं ना कहीं विवेकवान व्यक्तित्व रहने वाला है। जीवन की रेखा अगर देखें सुंदर रूप में सीधा पीछे की तरफ आ रही है, ये भी अत्यंत सुंदर है। परिवार के प्रति पूर्ण समर्पण रहेगा, जीवन में बहुत बड़ा संकट, बहुत बड़ा कष्ट नहीं रहेगा। लेकिन जो प्रारंभिक दौर है कहीं ना कहीं आपकी वजह से संघर्षपूर्ण जरूर दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मणिबंध की जो है दो रेखाएं हैं। स्वयं के पराक्रम, स्वयं के परिश्रम के बल पे श्रेष्ठ सफलता हासिल करेंगे।
यहाँ पे इस तरह से एक त्रिकोण भी दिखाई दे रहा है और केतु के क्षेत्र में है। जीवन काल में आपको ऐसा मौका मिलेगा कि अचानक बहुत बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होगी। जीवन काल का पैंतीसवां वर्ष, जीवन काल का बयालीसवां वर्ष, जीवन काल का पैंतालीसवां वर्ष, जीवन काल का छप्पनवां वर्ष आपके लिए बहुत लकी रहने वाला है। और इसमें कहीं ना कहीं जो है बहुत बड़ी सफलता आपको हाथ लगेगी, इस और ये इशारा कर रहा है। अब देखिएगा, यहाँ से करियर और धन की रेखा निकल रही है और फिर यहाँ से इस तरह से जा रही है, ठीक है। चंद्रमा का जबरदस्त प्रभाव पड़ रहा है और प्रभाव किस पे पड़ रहा है? इस मछली के चिन्ह पे, ठीक है ना। ये कह रहा है कि व्यक्ति अत्यंत क्रिएटिव रहेगा। आर्ट कल्चर के क्षेत्र में अगर व्यक्ति की रुचि होगी तो प्रसिद्धि को प्राप्त करेगा, विदेशों तक इनकी ख्याति फैलेगी और समुद्र पारिया देशों में अगर व्यापार की तरफ जाएंगे तो व्यापार करके बहुत अच्छा खासा धन अर्जित करेंगे, ठीक है ना। और जीवन काल का पैंतीसवां वर्ष, जीवन काल का बयालीसवां वर्ष, जीवन काल का पैंतालीसवां वर्ष और छप्पनवां वर्ष आपके लिए बहुत लकी साबित होगा। 26 से 28 के बीच जहां शादी के योग हैं, वहीं नौकरी के भी बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। मेहनत करेगा, मौका मिले तो चौंकिएगा मत, ठीक है। अब देखिएगा, यहाँ से भी एक रेखा सूर्य पे जारी है, हृदय रेखा से एक रेखा जारी है और एक रेखा यहाँ से जारी है। यहाँ पे इस तरह का एक साइन बन रहा है, ठीक है। डबल त्रिकोण बन रहा है, एक यस का साइन बन रहा है और एक ऊपरी मंगल से जा रही है। ये ऊपरी मंगल से जब रेखा जाती है तो ये कुबेर की रेखा है। ऐसे व्यक्ति की जो तरक्की है घर से दूर होती है और विदेशों से ये धन का योग बनाती है। अच्छा खासा योग बन रहा है धन का और साथ में त्रिकोण है, कोई काट नहीं रही कोई रेखा, त्रिकोण बन रहा है। ये व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता है। ऐसा जातक कला का पारखी होता है, सिद्धहस्त होता है और सूर्य पर्वत पर इस निशान का होना व्यक्ति के धनी होने की निशानी होती है। संभव है, असंभव नहीं है। कहीं ना कहीं करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान बना लेंगे। पैतृक रूप से कितने भी निर्धन होंगे, आर्थिक संपन्न नहीं भी होंगे, तो भी अपनी प्रतिभा के बल पे अच्छा खासा धन और प्रसिद्धि को कमाएंगे। मानी करोड़पति बनना निश्चित है और करोड़ों में धन आएगा, ये निश्चित है, चाहे व्यापार के उसमें आए, चाहे जो है नौकरी के उसमें आए। और कहीं ना कहीं दोनों योग भी दिखा रहा है। अगर आप देखेंगे मछली से सीधी रेखा यहाँ जा रही है, जहाँ ये रेखा आपके बता रही है कि नौकरी करेंगे, अत्यंत उच्च पद की प्राप्ति करेंगे, वहीं साथ साथ में कहीं ना कहीं जो है व्यापार की तरफ भी जाएंगे और व्यापार में भी अपार सफलता की प्राप्ति करेंगे। दोनों चीज़ें एक साथ चल सकती हैं, ये भी दिखा रहा है। और बहुत धनी होंगे, करोड़पति की रेखाएं आपकी हथेली में हैं, लेकिन इसके लिए सख्त मेहनत की ज़रूरत है। मेहनत करने में थोड़ी भी कायरता या ढिलाई बरती तो चीज़ें हाथ से निकल जाएंगी, फिर कुछ नहीं मिलेगा। ये यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो आपको केवल क्या करना, मेहनत। और ऊपर की ओर रेखाओं की संभावना है चंद्र पर्वत पे। क्या है, यात्राओं का बहुत अच्छा मौका मिलेगा जीवन में। यहाँ पे वर्टिकल लाइन है, कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में लेंगे जब तक पूरा नहीं होगा तब तक छोड़ेंगे नहीं। चंद्रमा का प्रभाव पड़ते हुए करियर और धन की रेखा जारी है। जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से अचानक बहुत बड़ी तरक्की, क्योंकि अंगूठे में देखेंगे इस तरह से पूर्व बन रहे हैं और करियर और धन की रेखा इस तरह से जारी है। देखिएगा, पहले भी बहुत अच्छी तरक्की है, मैंने बता दिया, लेकिन जीवन काल के बयालीसवें वर्ष में अचानक बहुत बड़ी तरक्की, जिसके बारे में कभी सोचा भी नहीं होगा, वो तरक्की मिलने वाली है। अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहा है। धन, प्रतिष्ठा, मान, सम्मान सभी चीजों में बहुत ज्यादा बढ़ोतरी हो जाएगी। निर्धन नहीं रहेंगे, गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन ईगो प्रॉब्लम बहुत बड़ी मात्रा में रहेगी, इसको संभाल के चलना पड़ेगा। धार्मिकता भी आएगी, धर्म कर्म के कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। दान पुण्य से संबंधित चीजों में बहुत अच्छा है ये योग। धन के लिए आपका ये अंगूठा और ये करियर और धन की रेखा बहुत अच्छी है। व्यवसाय इत्यादि चीजों को भी दिखा रही है और व्यवसाय में विशेष सफलता को भी दिखाती हुई नजर आ रही है। बहुत सुंदर योग बन रहे हैं। दूसरी बात देखें, दोनों के बीच एक योग का चिन्ह बन रहा है। भाव किस्म का व्यक्तित्व भी रहेगा, नाजुक हृदय का व्यक्तित्व भी रहेगा, दयालुता रहेगी, निष्ठुरता, क्रूरता और खड़ूसपन आपके अंदर नहीं आएगा। इस चीज को ये बता रहा है, ठीक है ना। देखिएगा, अंगूठे के नीचे का जो ये भाग है इसको कहते हैं शुक्र का पर्वत। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए इसका हथेली में पुष्ट और सुंदर होना जरूरी है।
आपकी हथेली में शुक्र सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है, आप तेजस्वी होंगे। आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा, सुंदरता है, आकर्षण है, आपके अंदर विद्यमान रहेगा। हर परिस्थिति को झेलने की क्षमता भी शुक्र दे रहा है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा हैं और आगे तक रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, नई फैशन के प्रति आकर्षण ज़्यादा रहेगा, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ ज़्यादा आकर्षण रहेगा। लेकिन आने वाले समय में परिवार का सहयोग, परिवार का सपोर्ट, परिवार का सुख बहुत सुंदर रूप में मिलेगा। चाहे वो संतान सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, चाहे माता पिता का सुख हो, ये अच्छा दिखाई दे रहा है और आगे इसमें वृद्धि होती हुई दिख रही है। शुक्र बहुत अच्छा है आपका। निम्न मंगल थोड़ा सा दब गया है, कभी-कभी आत्मविश्वास की कमी को दिखा रहा है। माने पढ़ने लिखने में जो ऊर्जा पूरी लगानी चाहिए थी उसमें कमी है। साथ में चंद्रमा भी अनबैलेंस है, तो कभी-कभी चीज़ों में मन नहीं लगता है, मन खराब सा हो जाता है, इस प्रकार की चीज़ें दिखाई दे रही है। कभी-कभी मानसिक परेशानी ये दे सकता है और कभी-कभी ज़्यादा सोचेंगे तो नींद आने में डिस्टर्बेंस ये कर सकता है, डिस्टर्ब कर सकता है। तो चंद्रमा का मैं उपाय दूंगा, चंद्रमा का उपाय जरूर करना है और निम्न मंगल का। उच्च मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम हमेशा अनवरत बना रहेगा, अच्छा खासा बना रहेगा, इस और ये इशारा कर रहा है, ठीक है। अब देखें बृहस्पति के बारे में हमने बता दिया है। शनि थोड़ा सा जो है यहाँ पे उठ गया है, सुबह उठने में थोड़ा आलस्य घेरेगा, इससे थोड़ा बचना है। और कभी-कभी बेवजह की चिंताएं बन सकती हैं, इससे बचना है। योगा, प्राणायाम इत्यादि चीज़ों पर ध्यान लगाना पड़ेगा, इस और इशारा कर रहा है। सूर्य आपका बहुत अच्छा है, बुध आपका बहुत अच्छा है, ये इनके बारे में हमने बता दिया है और इसके बारे में भी हमने बता दिया है। बात करें तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है, जो चीज़ों को बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। बस आपको थोड़ा सा जो है निम्न मंगल का और आपका जो है चंद्रमा का उपाय करना है। अगर ये करते हैं और मेहनत के ऊपर डिपेंड करेगा आपकी सफलता। एक ध्येय रख के मेहनत करें, सरकारी योग बन रहे हैं, अत्यंत उच्च पद के योग बन रहे हैं, साथ साथ में व्यापार के भी बहुत तीव्र योग बन रहे हैं और सच में कहें तो करोड़पति की रेखाएं आपकी हथेली में दिखाई दे रहा है, करोड़पति वाली रेखाएं। तो ये तभी मिलेंगे जब आपकी दिशा और दशा ठीक हो। तो दिशा को ठीक रखना, दशा को ठीक रखना आपका काम है। मेरा काम थोड़ा सा उपाय देना है, मैं व्हाट्सअप नंबर पे दे रहा हूँ। मेहनत करिएगा, जीवन जितना भव्यता की ओर जा रहा है उसको निखारिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।